Hello guys, welcome back to my channel. आज हम बना रहे हैं fruit custard. Fruit custard बनाने के लिए मैंने ये 300 ml दूध लिया है, फुल फैट मिल्क लिया है। आपके पास जो भी दूध हो वो आप दूध ले सकते हैं। ये साथ में मैंने custard पाउडर मैंने दूध में मिलाया है 2 चम्मच। मैंने 1 टेबल स्पून custard पाउडर लिया है। ये मैंने केसर पिस्ता वाला custard पाउडर लिया है, इसलिए ग्रीन कलर का लग रहा है। केसर पिस्ता, आप कोई सा भी custard पाउडर ले सकते हैं, plain vanilla, strawberry, butterscotch, आपको जो भी मिले, ठीक है। ये मैंने दूध में मिला के इसे घोल के रख लिया है, ठंडे दूध में ही है। उसके बाद ये मैंने गार्निश के लिए करा है। गार्निश के लिए मैंने पीसेस काटे हुए हैं फ्रूट्स के, और मैंने 1 कप लिया है ड्रैगन fruit, 1 कप चॉप करी हुई स्ट्रॉबेरीज, और 1 कप मैंने लिया है पाइनएप्पल, और 1 कप लिया है तरबूजा, और हाफ कप मैंने शुगर लिया है। आपके पास कोई भी फ्रूट्स हो आप उसका इस्तेमाल कर सकती है, अंगूर, अनार, सेब, ठीक है। तो मेरे पास ये अवेलेबल थे तो मैंने ये इस्तेमाल कर रही हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस दूध को गर्म करते हैं, फ्लेम अपनी मीडियम रखते हैं। अब इस दूध में जब बॉईल आ जाएगा तब हम इसमें custard पाउडर डालेंगे। ये दूध में बॉईल आ गया है। अब ये मैं custard पाउडर जो मैंने घोल के रखा था उसे डाल देते हैं। अब ये फटाफट ये चला भी लीजिएगा, वरना इसमें लम्स बनने के चांसेस हैं। इसे मैंने चला लिया। अब देखिए इसकी कंसिस्टेंसी थिक हो जाएगी धीरे धीरे। फ्लेम मेरी मीडियम ही है, देख रहे हैं। इसको थोड़ा सा और थिक करेंगे हम। ये देखिए कंसिस्टेंसी थिक हो रही है। इसको थोड़ा और थिक करेंगे, 1-2 मिनट हमें चलाना है और फिर हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। अब इसके साथ साथ हम इसमें चीनी भी डाल देते हैं। अब इसके साथ साथ ये हमने शुगर निकाली थी वो भी हम इसमें मिक्स कर लेते हैं और इसको चला लेते हैं अच्छे से। इसको चलाते हैं 2-3 मिनट। ये देखिए कितना बढ़िया बना है। इस पर मैंने थोड़ा और अच्छा कलर देने के लिए मैंने इसमें हल्का सा एक पिंच ग्रीन फूड कलर का डाला। ये ऑप्शनल है, आपकी मर्जी है। ये सिर्फ अच्छा कलर देगा, टेस्ट सेम रहेगा, ठीक है। तो ये देखिए ठीक हो गया है, ये कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। अब हम अपनी फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे कम्प्लीटली ठंडा होने देते हैं। फिर इसका हम प्लेटिंग करेंगे। मतलब दूध बॉईल होने के बाद ये 5 मिनट में बनके तैयार हो जाएगा। आपकी शुगर इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगी और ये थिकनेस इसकी हो जाएगी काफ़ी गाढ़ी। बस इसके बाद आपका custard तैयार हो गया। अब इसे हम ठंडा कर रहे हैं। देखिए गाइस, ये custard हमारा कम्प्लीटली ठंडा हो गया। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कितनी थिक हो गई है, ठीक है। देखिए fruit custard में क्या करते हैं, सारे के सारे फ्रूट्स हम एक साथ मिला लेते हैं custard में, बट हम थोड़ा सा इसको डिफरेंट लुक देने के लिए, थोड़ा और अच्छा फैंसी देने के लिए हम इसकी लेयर्स लगाएंगे। ये मैंने ग्लास लिया है, शैम्पियन टाइप ग्लासेस होते हैं जैसे लंबे ग्लासेस। तो मैंने इस ग्लास में हम सबसे बॉटम में fruit डालेंगे। तो आप अपनी चॉइस का कोई सा भी fruit डाल सकते हैं। तो मैंने सबसे नीचे इसके डाला मैंने वाटरमेलन। वाटरमेलन डालने के बाद हम इसमें फिर custard डालेंगे। तो आप इसे पार्टी के लिए भी बना सकते हैं, बहुत अच्छा लुक आएगा और बहुत पसंद भी करेंगे आपके गेस्ट्स और बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। ठीक है, अब हम इसके बाद हमने इसे अच्छे से डाल दिया। अब इसे थोड़ा सा, मतलब जितना आपको क्वांटिटी डालनी है वो आपके ऊपर है। मैंने सिर्फ इसमें 2 चम्मच ही डाले हैं वाटरमेलन चॉप करे हुए। अब उसके बाद हम इसमें custard डालेंगे। ये मैंने 2 स्कूप custard के डाले हैं। और अब इसके बाद हम अगला fruit डालेंगे अपना पाइनएप्पल। इसके बाद हम इसमें अगला fruit डाल रहे हैं, जो चॉप करे हुए पाइनएप्पल रखे थे। बिल्कुल धीरे धीरे डालिएगा क्योंकि फैल जाएंगे, खाली मिक्स हो जाएगा तो लेयर्स आपको दिखेंगे नहीं। तो स्लोली स्लोली करिएगा ये काम। देखिए मैंने इसमें पाइनएप्पल डाल दिया है। अब हम इसे फिर से custard डालते हैं, 2 स्कूप। ये जितना आपको डालना हो, ऐसा कुछ नहीं है, 2 ही डालना है। ये हमने इसमें डाल दिया। अब इसके बाद हम इसके ऊपर स्ट्रॉबेरीज डालते हैं। फ्रेश स्ट्रॉबेरीज हमने चॉप करके रखी थी, ऐसी ही स्ट्रॉबेरीज से भी कवर कर लेते हैं। कवर कर लिया। अब हम फिर से इसके ऊपर custard डालते हैं। फिर से अपना नेक्स्ट fruit डालते हैं, ड्रैगन fruit, जो हमने चॉप करके रखे हैं सारे फ्रूट्स पहले से ही। इसमें फिर से custard डाल देते हैं अपना। इस बार हम ज़्यादा नहीं डाल रहे हैं, एक ही स्कूप डाल रहे हैं बस, हल्का सा कवर करने के लिए। 2 स्कूप डाल लिया है। अब इसके ऊपर हम इसको गार्निश कर देते हैं इसे ऊपर से। मैंने अपना fruit custard डेकोरेट कर लिया है, कितना बढ़िया लग रहा है देख रहे हैं। ऐसे ही हम सारे ग्लासेस तैयार कर लेते हैं। ये देखिए गाइस, आप भी ट्राई करिएगा बना के और बताइएगा कैसा बना है। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को। Thank you.